नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the medicine expert में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अश्वगंधा के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यह दवा बहुत ही अच्छी है। यह मेडिसिन होम्योपैथिक के मेडिसिन में बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, ठीक है ना। जोश और जवानी अगर आप वापस चाहते हैं, ठीक है, आपको ऐसा लग रहा है कि हमारे अंदर जोश की कमी है, स्टेमिना की कमी है, तो इस दवा को आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों, अश्व माने होता है घोड़ा और गंध माने होता है गंध, यानी घोड़े जैसी गंध की ये दवा होती है, जैसे घोड़े की गंध होती है सेम वैसे ये दवा होती है, या फिर एक घोड़े की ताकत देने वाली यह दवा उपयोग की जाती है, जिसका नाम है अश्वगंधा। ashwagandha mother tincture में आपको उपयोग करना है दोस्तों। अब इस दवा के बारे में पूरा डिटेल्स जानते हैं कि ये दवा किस किस काम में आती है। तो दोस्तों, आप जानते हैं कि आज के इस भाग दौड़ की ज़िंदगी में बहुत से पुरुष जोश और जवानी कम उम्र में ही ख़त्म हो जाती है, यानी ये जो पुरुष हैं पैसे के चक्कर में रातों दिन दौड़ते रहते हैं, जिसके कारण उनकी उनके अंदर जो स्टेमिना होनी चाहिए वो नहीं है, जिससे पुरुष खुद को अस्वस्थ, ठीक है, महसूस करते हैं। साथ ही उनके शरीर में कई तरह की कमजोरी होने लगती है। आज इस विषय में जानने की कोशिश करेंगे, एक ऐसा होम्योपैथिक दवा के बारे में बताएंगे दोस्तों, जिसके सेवन से आपका जोश और जवानी पुनः वापस आ जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों, शरीर में स्टेमिना बनी रहेगी, ठीक है। तो इस दवा का नाम हमने बता दिया, जिसका नाम है ashwagandha mother tincture में आपको लेना है। आपके घर के, शहर के नज़दीकी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर में यह दवा मिल जाएगी, ठीक है। अब देखिए इसके सेवन से क्या इफेक्ट पड़ेगा आपके शरीर में। तो दोस्तों, इसके सेवन से शरीर की कोशिकाओं में ब्लड का सर्कुलेशन तेज़ी के साथ होता है, यानी ब्लड सप्लाई को यह तेज़ कर देता है। साथ ही पुरुषों को जोश और जवानी पुनः प्राप्त हो जाती है। दोस्तों, इसके सेवन से आपके प्राइवेट पार्ट में प्राइवेट पार्ट स्वस्थ और सेहतमंद रहता है तथा प्राइवेट पार्ट में कमजोरी दूर हो जाती है।
डॉक्टरों का यानी कुछ वैज्ञानिकों का मत है कि नपुंसकता तथा मर्दाना शक्ति बिल्कुल कम हो जाने से रोगी दुबला हो गया हो, मानसिक सम कमज़ोर हो गया हो, यानी मानसिक रूप से वह कमज़ोर हो चुका है, शीघ्र पतन और इरेक्शन संबंधी दिक्कत हो, उन सभी चीज़ों को ख़त्म करने में ashwagandha mother tincture का प्रयोग करते हैं। दोस्तों, पुरुषों के शरीर में मानसिक और स्थिति अच्छी रहती है इस दवा को लेने से। पुरुष खुद को ऊर्जावान महसूस करते हैं और इस इसीलिए पुरुष होम्योपैथिक डॉक्टर की सलाह से इस दवा का सेवन करना चाहिए। ठीक है, अगर इस दवा का सेवन कर रहे हैं तो आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर के डॉक्टर से इस दवा का सलाह का उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, और जोश जवानी अगर वापस ले आना चाहते हैं तो इस दवा का उपयोग करना चाहिए। ठीक है, और किन लोगों को यह दवा नहीं यूज करना चाहिए, तो जिनका बीपी लो हो जाता है उन लोगों को दवा नहीं यूज करना चाहिए, या फिर यूज करें तो दिन में दो बार आधे कप पानी में पाँच बूंद या दस बूंद डाल के आधे कप पानी में आप इसे यूज करें। ज़्यादा मत यूज करिए जिनका बीपी लो हो जाता है। ठीक है, और जिनके पेट में छाले हैं वो भी इसका कम उपयोग करें, क्योंकि ये बहुत ही गर्म होता है दोस्तों। वैसे भी इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन के, फिर भी हर दवा के कुछ न कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं। इसलिए दोस्तों जब भी इसे यूज करिए तो अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर के या अपने डॉक्टर के गाइडेंस पर ही इसे यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ऐसा ही वीडियो पाने के लिए आप इस चैनल the medicine expert को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ।